हम बेक इन मा यूटुब चैनल तोड़े वी आर गोंग टो डिसकस अबाउट अल्फाबेटीकली सी अमेरिकन स्लेंग्स तो चलें शुरू करते हैं आज हम जो हैं वो अल्फाबेटीकली हमने सीरिस शुरू किये ए और भी हमने कवर किया आज हम सी से जो भी अमेरिकन बेस्ट स्लेंग आते हैं फाइव वो आज हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले जो हमारे पास स्लेंगे अमेरिकन का वो है शिक लिखने में यह चिक लगेगा मगर इसका प्रॉनसियेशन शिक होगा तो इसकी क्या माना है कि यह अमेरिकन इंगलिश में ऐसे बोलते हैं कि जो तो पहले हम इसकी मीनिंग लेखेंगे कि स्टाइलिश स्टाइलिश के लिए हम शिक यूज कर सकते हैं तो इसका एक्जम्पल क्या होगा कि शी लुप्ड शो शीक शीक इन हर लॉंग हैर्स कि वो दिखने में बहुत स्टाइलिश नजर आ रही थी अपने हैर्स से तो दूसरा जो हमारे पास अमेरिकन स्टाइलिश लेंगे वो है काउच पोटेटो काउच पोटेटो की क्या माना है हमने बहुत यह सुना है जब भी हम लेजी यूज करते हैं जिसे हम बोलते हैं कि ओड़ी तो बड़ा बहुत लेजी है मतलब सुस्ते तो नार्मल इंगलिशमें हम लेजी बोटे हैं तो अमेरिकन इंगलिशमें हम आप नजर मेरिकन स्टाइलिश काउच पोटेटों यूज कर सकते हैं तो इसको म 15 में कैसे यूज करेंगे कि मार्मेड्ट रूमेट इस काउच पोटेटो काउच पोटेटो मेरा जो रूमेट वो काउच पोटेटो है मतलब लेजी है ही वाचिंग टेलिवीजन फार सेवन हावर्स स्ट्रेट मतलब वो साथ घंटों से कंट्यूनिसली टेलिवीजन पे बेठा हुआ है मतलब कोई और काम नहीं कर रहा मतलब पूरा का पूरा लेजी है तो इसके लिए हम काउच पोटेटो यूज़ कर सकते हैं तीसरा हमारे पास जो अमेरिकन्स लेंगे वो है क्रोक क्रोक हम किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं पहले तो हम क्रोक को देखें कि यह क्रोक एनिमल्स के साउंड से लिए गया है मतलब जब भी एनिमल या कोई हमारा बर्ड मर जाता है तो उसके साउंड आता है क्रोक से क्रोक साउंड होता है उसका तो हम समझ सकते हैं उसकी डेख हो चुकी है तो अमेरिकन इंगलिश में भी यह क्रोक टुडाय को रिफवर करता है मतलब किसी चीज़ का मर जाना दा ओल्ड मेन दा ओल्ड मेन क्रोक टे लास्ट वीक वह पिछले हफते जो बुड़ा अदमी था वो मर गया था मतलब क्रोक किसको यहां कुर्डाय को मतलब मर जाने को चौथे नमर पर हमारे पास आता है कि कट डील कट डील रिफर करता कैं तो मेंट dessert है गडीयमेंट के लिए मिन्स इसको एक्जम्पल में हम डेली एलाइज में कैसे यूज कर सकते हैं कि वी कट डील विद अली नाओ वी हैंडल all देयर अकांवंत के हमने जो जो आली से make agreement कर लिये अभी जो हम उसके पूरे अकांवंत स्थान चला रहा है मतलब कट डील मीणस है तो मेक अएग्रिमेंट मिंस उसके साथ हमने एग्रिमेंट कर लिये और लास्ट नमर भी हमारे पास आता है यह बहुत अच्छा मेरे कंसलेंगे के cut and dry cut and dry हम उसे बोलते हैं जिसमें किसी चीज की question ना रहे मतलब पूरी की पूरी चीज clear हो मतलब everything will be clear cut and dry किस चीज को refer करता है के clear को जिसमें further कोई भी explanation ना हो पूरा का पूरा जो भी हमने बताया हो वो clear हो तो इसको हम एक्जम्पल में कैसे यूज कर सकते हैं के stop questioning stop questioning the topic topic is cut and dry के सवाल पूछना बंद करें जो topic था वो clear है मतलब cut and dry हो के लिए रहे इसमें कोई भी further explanation नहीं है तो आज यह पांच थे अमेरिकन स्लेंक्स इंशाला नेक्स्ट वीडियो में डी अल्फाबेटिकली हम पढ़ेंगे अमेरिकन स्लेंक्स थेंक्यू सो मच